कभी कभी हमारा मन सब्जी तो खाने को करता है, पर हम चाहते हैं कि उसमें सब्जी दिखे ना, तो इसी चीज़ को इंस्पायर होकर मैंने आज इस रेसिपी को बनाया है। इसकी जो ग्रेवी है ये बहुत ही पतली है, तो ये ऑल इन वन रेसिपी जो है बहुत ही डाइजेस्टिबल है, बहुत ही हेल्दी है और टेस्ट तो बहुत ही ज़बरदस्त है, क्योंकि इसकी ग्रेवी में हमने ऐसे इंग्रेडिएंट को यूज़ किया है कि ये एक एक चम्मच इसकी ग्रेवी के बहुत ही स्वादिष्ट है। और इसमें जो सरसों का दाना है ये भी बहुत ही ब्यूटीफुल लगता है और खाने में भी ये बहुत ही बढ़िया टेस्ट देता है। तो चलिए देखते हैं लौकी के चिल्ले की सब्जी मैंने किस तरह से बनाई है। नमस्ते दोस्तों, मैं हूं राहुल और आपका मेरे चैनल swad-aur-sehat में बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए हम फटाफट से देखते हैं लौकी के चिल्ले की सब्जी मैंने किस तरह से बनाई है और क्या क्या इंग्रेडिएंट्स को यूज़ किया है ताकि ये आसानी से बन सके। तो लौकी के चिल्ले की सब्जी बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए लौकी के चिल्ले, तभी तो सब्जी बनेगी। तो लौकी के चिल्ले सबसे पहले हमें बनाने हैं। उसके लिए हमने लिया है यहाँ पर 2 बाउल बेसन, ये लगभग 250 ग्राम है और इससे 8 से 10 चिल्ले आप बना सकते हैं। फिर आप एज it is चिल्ले को खा सकते हैं या फिर आप उसकी सब्जी बनाकर खा सकते हैं। थोड़ा सा क्रिस्पी बनाने के लिए यहाँ पर मैंने लगभग आधा बाउल 50 से 70 ग्राम सूजी लिया है, जो कि हमारे बेसन के क्वांटिटी के हिसाब से सफिशिएंट है। यहाँ पर हमने आधा किलो लौकी को ग्रेट कर कर रखा हुआ है और उसका जो रस निकला है ग्रेट करते वक्त उसे भी हम यूज़ करेंगे। तो इस पॉइंट पर हमने करना क्या है, जो लौकी को हमने कद्दूकस कर कर रखा है उसे इस तरह से दबा दबा कर उसका जो है जूस और निकाल लेना है, क्योंकि इस तरह से हम नॉर्मली यूज़ करेंगे इसको बैटर में तो बैटर हमारा काफ़ी पतला बनेगा और पानी जो उसमें ज़्यादा हो जाएगा। और इतना सारा हमने लौकी का जूस निकाल लिया है। इसे आप चाहे तो नॉर्मली पी सकते हैं या बाद में हम लोग तो यूज़ करने ही वाले हैं इसके बैटर को अच्छी कंसिस्टेंसी देने के लिए। तो इस तरह से हमने इसे मिला लेना है। यहाँ पर एक प्याज हमने चॉप कर कर रखा है तो उसे भी हम इसमें मिला लेंगे। थोड़ा सा स्पाइसी बनाने के लिए हम इसमें डालेंगे कटी हरी मिर्च, आप अपने स्वाद के हिसाब से इसमें डाल सकते हैं। और अब हम इसमें डालेंगे आधा छोटा चम्मच जीरा, 1-2 चुटकी हमने हल्दी पाउडर चाहिए, स्वाद अनुसार नमक डाल लेंगे। यहाँ पर मैंने 1 छोटा चम्मच नमक डाला है। थोड़ा सा खट्टा टेस्ट के लिए लेमन जूस।
और आखिर में डालेंगे हम 2 से 3 चुटकी गरम मसाला पाउडर। इस तरह से हमने सारे इंग्रेडिएंट्स को डाल लिया है और अब हम इसे अच्छे से मिला लेंगे। यहाँ पर आप थोड़ा सा पानी या लौकी का रस जो हमने निकाला था इसमें आप यूज़ कर सकते हैं और इस तरह की कंसिस्टेंसी बना सकते हैं। और सिंस हमने इसमें सूजी डाला था तो वो थोड़ा सा फूलेगा, तो उसके लिए हमने 15 से 20 मिनट टाइम देना है ताकि सूजी अच्छे से फूल जाए। तो 15 से 20 मिनट के बाद सूजी हमारी फूल गई है और अब हम इसमें पानी या लौकी का जूस आपके पास बचा है तो उसको आप डाल सकते हैं और इस तरह की कंसिस्टेंसी, परफेक्ट कंसिस्टेंसी बना सकते हैं। तो यहाँ पर हमने एक नॉन स्टिक तवा लिया है, उसमें आधा चम्मच तेल या घी डालकर ब्रश से फैला लिया है। इससे क्या होगा, हमारा तेल कम यूज होगा। और हम इसमें क्या करेंगे, इसमें हम अपने बैटर को डालेंगे। जो हमने बैटर बनाया था परफेक्ट कंसिस्टेंसी वाली, उसको इसमें डाल लेना है और गोल गोल घुमा कर इसे फैला लेना है ताकि ये बहुत अच्छा चिल्ला बनकर रेडी हो जाए। काफ़ी प्यारा, काफ़ी येलो कलर है। इसे हमने दोनों साइड से अच्छे से सेक लेना है पलट पलट कर। थोड़ा सा आप घी और तेल का यूज़ कर सकते हैं इसे बीच में। और फाइनली ये बनकर तैयार है। इस तरह से हम इसे बना सकते हैं। और इस तरह से हमने सारी चिल्ले बनाकर रेडी कर लिए हैं और हम बनाएंगे सब्जी। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पर एक कढ़ाई में हमने 2 से 3 चम्मच सरसों का तेल लिया है। तो उसमें हम डालेंगे लगभग आधा चम्मच जीरा। इसके बाद हम डालने वाले हैं लगभग 1/3 चम्मच मस्टर्ड सीड्स यानी कि सरसों। और यहाँ पर हमने लिया है 2 चुटकी हींग, बहुत ही सुंदर खुशबू आती है इसकी। और थोड़ा सा स्पाइसी बनाने के लिए फिर से हमने लिया है यहाँ पर चॉप्ड ग्रीन चिलीज, कुछ कटी हरी मिर्च। और हम डालेंगे लगभग 2 से 3 चुटकी हल्दी पाउडर। एक छोटा गिलास हमने इसमें पानी डाल लिया है।
और जो हमने सारे बैटर का चिल्ला बनाया था वो बाउल में जो बैटर बच गया था उसमें पानी डालकर हमने मिलाकर इसमें मिला दिया है। तो इस तरह से हमारा चिल्ला का जो बैटर बच गया था वो भी यूज़ हो गया और इसकी जो पतली सी ग्रेवी भी बन गई। तो ये जो ग्रेवी है इसमें थोड़ा सा और टेस्ट आना चाहिए, क्यों? उसके लिए हम डालेंगे लगभग 1 छोटा चम्मच इमली की चटनी और उसे हम बढ़िया से मिला लेंगे। और इसमें डालेंगे 1 चम्मच नमक। 5 से 7 मिनट के लिए इसे बॉईल होने देना है। इस तरह से हमारा जो ग्रेवी है तैयार है। बहुत पतली ग्रेवी है, बहुत टेस्टी ग्रेवी है। और इसमें हम डाल लेंगे अपने चिल्ले को तोड़ तोड़ कर। लगभग इतने में मैंने 2 चिल्ले को डाला है और इसे 2-3 मिनट के लिए बॉईल होने देंगे, पकने देंगे। इससे क्या होगा कि जो पानी है वो चिल्ला बहुत अच्छा से एब्जॉर्ब कर लेगा और बहुत ही सुंदर टेस्ट आएगा इसका, सूखा सूखा नहीं लगेगा और बहुत ही मस्त लगेगा। इसे आप रोटी के साथ भी खा सकते हैं, नॉर्मली ऐसे भी खा सकते हैं। तो इस तरह से हमारी रेसिपी तैयार है lauki ke chile ki sabji. इसे आप ऐसे खाइए चाहे रोटी के साथ खाइए, बहुत ही सुंदर लगता है, बहुत ही प्यारा लगता है, बहुत ही हेल्दी और बहुत ही टेस्टी है। तो वीडियो अगर आपको पसंद आई है तो लाइक करिए, कमेंट ज़रूर करके बताइए कि रेसिपी कैसी है और आप ज़रूर इसे बनाइए। बहुत ही आसान है, आपको तो पता ही है, टेंशन नहीं है इसमें, आराम से बना सकते हैं। तो ज़रूर बनाइए, स्वाद का लुत्फ़ उठाइए और सेहतमंद रहिए। धन्यवाद।